राधे राधे मित्रों, नवरात्रि का पर्व आने वाला है और माँ दुर्गा के आराधना के लिए बहुत ही विशिष्ट समय होता है ये नवरात्रि का समय। नवरात्रि के नौ दिनों में माँ देवी के नौ अलग अलग स्वरूपों का पूजन किया जाता है। उनकी उपासना करके भक्त उन्हें प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं और अपना मनचाहा वरदान मांगना चाहते हैं। नवरात्रि के पर्व शुरू होने से पहले माता रानी की आराधना के लिए आपको जहां एक ओर उनकी पसंद नापसंद का भी ध्यान रखना चाहिए, उनके प्रिय भोग का ध्यान रखना चाहिए, वहीं दूसरी ओर वास्तु से जुड़े हुए कुछ विशेष नियम होते हैं पूजन से संबंधित। इन नियमों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो निश्चय ही माता रानी की कृपा आप पर जल्दी बरसती है। तो चलिए देखते हैं कौन से हैं वे वास्तु से जुड़े हुए नियम। पहला नियम है, नवरात्रि शुरू होने से पहले अपने घर और पूजा स्थल पर साफ सफाई का विशेष ध्यान देना चाहिए और नवरात्रि पर हर दिन घर के मुख्य दरवाजे पर हल्दी और चूने से स्वास्तिक का निशान जरूर बनाना चाहिए। स्वास्तिक बनाने पर घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश नहीं हो पाता, ऐसी मान्यता है। तो नवरात्रि के हर दिन हल्दी और चूने से घर के मुख्य दरवाजे के सामने स्वास्तिक का निशान अवश्य बनाएं। दूसरा है माता की प्रतिमा, चौकी और कलश की स्थापना ईशान कोण में हमेशा करना चाहिए, क्योंकि ज्योतिष में ईशान कोण की दिशा में देवी देवताओं का वास माना जाता है। ये घर की सबसे हाई एनर्जी वाला पॉइंट होता है, तो इसीलिए नवरात्रि में माता की प्रतिमा, चौकी और कलश, इन सब की स्थापना ईशान कोण में ही करना चाहिए। इस दिशा में सकारात्मक ऊर्जा का असर सबसे ज्यादा माना जाता है। तीसरा है, अगर आप पूरे नौ दिन तक अखंड ज्योति को प्रज्वलित करना चाहते हैं तो अखंड ज्योति को पूजन स्थल के आग्नेय कोण में रखा जाना चाहिए, क्योंकि आग्नेय कोण अग्नि तत्व का प्रतिनिधित्व करता है। ऐसा करने से घर पर सुख समृद्धि का वास होता है और शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है। तो इस बात का जरूर ध्यान रखें, अखंड दीप को आग्नेय कोण में ही रखें। चौथा है, वास्तुशास्त्र में चंदन को बहुत शुभ और सकारात्मक ऊर्जा का केंद्र माना जाता है, इसलिए जो भक्त माता की स्थापना चंदन की चौकी पर करते हैं उन्हें शुभ फलों की प्राप्ति होती है। उनके जीवन पर माता रानी की कृपा बहुत जल्दी बरसती है। पांचवा है, नवरात्रि में माँ के पूजन के दौरान भक्त का मुंह पूर्व या उत्तर की दिशा में रहना चाहिए, क्योंकि पूर्व दिशा को शक्ति, संपन्नता और शौर्य का प्रतीक माना जाता है। नौ दिनों में माँ देवी को लाल रंग के वस्त्र और पूजन सामग्री जरूर अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से जीवन में शुभता आती है। तो ये वे पांच नियम हैं जिनका पालन करना नवरात्र के नौ दिनों के लिए आपके लिए आवश्यक होता है। ये वास्तु से जुड़े हुए नियम है, तो इनका जरूर ध्यान रखिए। आप पर निश्चय ही माता रानी की कृपा बहुत जल्दी बरसेगी। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। नमो नारायण।